Hello and welcome to Mint Talk India, आज हम पढ़ेंगे इंसी एर्ट क्लास 50 वेस का चैप्र नबर 14, When the Earth Shook. This chapter is based on a true incident. एक लड़की जिसने सच्ची में अर्थक्वेक यानि की भूकम को जहला था, वो अपनी कहानी बता रही है इस चैप्र के द्वारा. A bad dream, एक बुरा सपना. Help, help, save me. There was screaming and shouting everywhere. हर तरफ लोग चिला रहे थे, चीक रहे थे. The ground was shaking and the people were running all around. जमीन हिल रही थी और लोग हर तर इधर उधर भाग रहे थे. Screaming loudly, I got up. जोर से चिलाते हुए मैं नीन से जाग गई. On hearing me, my mother also woke up. She came running and held me tightly. मेरी चीखने की आवाज सुनके मेरी मा भी जा गई और जल्दी से आके उन्होंने मुझे लपेट लिया. It was the same bad dream. वही बुरा सपना देख रही थी मैं. It has been more than six years now since the earthquake. But in my sleep, I still feel the earth shaking and trembling. उस भूकम्प के आई हुए 6 साल हो चुके थे. लेकिन आज भी मैं जमीन का हिलना और कपकपाना महसूस कर पाती हूँ. Earthquake क्या होता है? Earthquake is a natural disaster. ये एक प्राकृतिक आपदा है जो प्रकृति लेकर आती है. That is caused due to sudden shaking of that ground due to some underground disturbances. Earthquake तब होता है जब हमारी धर्ती हिलने लगती है और धर्ती के ऊपर के सारी चीज़े टूट कर बिखर जाती है. जब जमीन के बहुत नीचे बहुत ही भयानक हलचले होती है जिसके वज़े से जमीन हिलती है. Buildings break and fall, roads cracks, many people die and many property get damaged. I am Jasma. I live in the कच area of Gujarat. मैं Jasma हूँ और मैं Gujarat के कच area में रहती हूँ. I was 11 years old when there was an earthquake और जब Gujarat के कच में भूकम पाया था तब मैं 11 साल की थी. It was 26 January 2001. वो 26 January का दिन था 2001 साल में. Everyone from the village, children and old people had gathered in the ground of the school to watch the parade on TV. 26 January के दिन हम स्कूल जाते हैं, प्रोग्राम होता है और घर में वापस आके हम टीवी पे Republic Day का प्रोग्राम देखते हैं. उसी तरह जस्मा भी अपने सभी दोस्तों के साथ स्कूल के playground में जमा हुई थी Republic Day का प्रोग्राम देखने के लिए. Suddenly the ground was shaking और अचानकी जमीन हिलने लगी. People were scared and started running here and there. सभी लोग डर गए और यहां वहां दौणने लगे. किसी को भी पता नहीं था कि क्या हो रहा है और क्या करना चाहिए. जैसे कि मैंने कहां कि ये एक सच्ची घटना पर आधारित है. 26 जनवरी 2001 को हमारे गुजरात स्टेट के कच्छ एरिया में बहुत ही भायानक भूकम पाया था. और ये फोटो उसी समय की ली गई है. गुजरात कहां होता है? गुजरात के ही उपर के एरिया में है कच्छ. In a few minutes, our village was flat on the ground. कुछ ही मिंटो के अंदर हमारा पूरा गाउं एक दम धर्ती में समा गया था. All our things, clothes, pots, grains and food were trapped under the stone. हमारे सारे सामान, हमारे कपडे, हमारे मतके, हमारा खाना, पीना, अना, सब कुछ मलबा और stones यानकी पत्थर के नीचे दब गया था. At that time, everyone thought of two things. To save the people who were trapped and to treat the injured. The village hospital was also damaged. गाउं का अस्पताल भी एकदम तूट के बिखर गया था. Many people were seriously injured. बहुत सारे लोगों को बहुत ही गहरी चोटे आई थी. My leg also got fractured. और मेरी भी टांग की हड़ी तूट गई थी. The doctor treated people with the help of villagers. Six people of our village died. मेरे गाउं के छे लोग इसी आपदा में मर गय थे. My grandfather was also buried under the house. और जब हमारा घर तूट के गिरा था, उसी घर के मलवे में मेरे नाना जी भी दब के चल बसे थे. My mother wept all the time. House of Mota Bapu, who is the serpent of our village, was not much damage. हमारे गाउं के सरपंच Mota Bapu का घर ज्यादा तूटा नहीं था. He gave rice and wheat to everyone from his go-down. उन्होंने अपने गोदाम से हम सब के लिए अनाज की व्यवस्था की. For many days, the village woman cooked food together at Mota Bapu's house and fed everyone. बहुत दिनों तक गाउं की सभी औरते मोटा बापू के गोदाम से अनाज लेकर ही खाना पकाती थी और सब को खिलाती थी. Imagine being without a house in the cold winter. सोचिये तो, ठंडी के दिनों में बिना घर के रहना कैसा लगता होगा? भूकम का डर और सर्दी हमें रातो रात जगाया करती थी. क्या आपने भी कभी इस तरीके की difficult situation को face किया है? तो जो बच्चे असाम और सिक्किम के एरिया में रहते होगे, उन्होंने जरूर इस तरीके के situation को face किया है, बहुत सारे सरकारी और बेस सरकारी organizations भी आते हैं लोगों की मदद करने, डॉक्टर और नर्स भी आते हैं नेरबाई हॉस्पिटल से, कई शॉपकीपर्स भी अपने दुकान का सामान मुफ्त में देते हैं क्योंकि लोगों की मदद करना अच्छी बात होती है. हम लोगों के साथ लोगों के बीच इसलिए रहते हैं ताकि जरुरत के समय पे हम एक दूसरे की मदद कर सके. Help arrives. For some days, after that, people from the cities kept coming to see what had happened. उस दिन के बाद कई दिनों तक शहरों से बहुत सारे लोग हमारे गाउं में आ रहे थे लोगों की मदद करने को, situation को देखने के लिए. They came with food, medicines and clothes. और वो हमारे लिए खाना, दवाईयां और बहुत सारे कपड़े भी ला रहे थे. क्योंकि हमारा सब सामान तो हमारे घर के साथ तूट कर जमीन में बिखर चुका था. Everyone used to rush to take things. People from different groups from the cities helped us. शहरों से आने वाले बहुत सारे लोग हमारी मदद कर रहे थे. They helped us to put up the tents. Staying in these plastic tents in the cold wilton ones was very difficult. इस तरीके के plastic tent में सर्दियों की राते गुजारना बहुत ही मुश्किल था. लेकिन at least हमारे सर के उपर कुछ तो छत थी. Some of these people were scientists. They tried to find out which areas have more chances of having an earthquake. शहरों से आने वाले उन लोगों के बीच कुछ लोग scientists भी थे, यानि कि व्यज्यानिक. और वो ये पतान लगाने के कोशिश कर रहे थे कि हमारे एरिया में ऐसी कौन-कौन सी जगा है जहां पे भूकंप और ज्यादा आने की संभावना है. People from our village talked to them many times. They had suggestions about building our houses again. और उन scientists लोगों के पास हमारे लिए दुबारा घर बनाने के बहुत सारे suggestions थे. Engineers और Architect भी आए थे हमारे लिए special design लेके. They said that with these designs, houses would not get damaged much after an earthquake. और उन Engineer और Architect लोगों ने हमें ये भी बोला था कि उन घरों के designs कुछ ऐसे होंगे जो भूकंप की वज़े से ज्यादा damage नहीं होंगे. But our people were little afraid. लेकिन हमें थोड़ा डर भी लग रहा था. हमने सोचा कि यहां पे अगर शहरों जैसे घर बन गए, बिल्डिंग बन गई, तो हमारा गाउं वैसा नहीं लगेगा जैसे पहले हुआ करता था. So, the villagers thought they would build their house with their help. तो फिर गाउं वालों ने सोचा कि वो खुद ही अपना घर बनाएंगे, लेकिन वो scientist लोगों की help भी लेंगे. हम सभी ने मिलकर हमारे गाउं को दुभारा बनाना शुरू किया. कुछ लोगों तालाप के किनारे गड़ा बना के बहुत सारा मिट्टी लेकर आए. कुछ लोगों ने उसमें गाउं का गोबर मिलाया और बहुत बड़े-बड़े केक्स बनाएं. फिर इन ही मिट्टी और गाउं के गोबर के मिश्रन से घर की दिवारों को बनाना शुरू किया. We whitewashed the walls and decorated them with beautiful designs. We put up the thatched roof. Now our house shines like a diamond in the dark night. अभी हमारा घर रात को एकदम हीरे की तरह चमकता है. Now discuss. A lot of people from other places came to Jasma's village. Who were these people? In what ways would they have helped the villagers? Jasma's village. Will these houses be safer than before in case there is an earthquake again? क्या आपको लगता है कि ये वाले घर सुरक्षित रहेंगे अगर दुबारा एक भूकम पाया तो? हाँ, ऐसे घर जरूर सुरक्षित होंगे. People in Jasma's village rebuild their houses with the suggestions from engineers. These engineers give suggestions to build houses so that they would be least damaged in case of an earthquake. क्योंकि इस तरीकी के engineers और scientists जो दिन रात भूकम को लेके ही study करते रहते हैं, बहुत सारे research करते हैं, उन्हें इस चीज़ की बहुत जानकारी होती है, कि भूकम हमारे धरती के नीचे की किन हलचलों की वज़े से होता है, और जब धरती हिलती है तो उपर के building में किस तरीके क हो सकते हैं, तो इसलिए एक बार जान लेते हैं कि भूकम क्यों आता है, यह है हमारा world map, आपको जानकर बहुत ही हैरानी होगी कि हमारे धरती के बहुत ही अंदर एक दम नीचे, deep under the surface, the earth is divided into many plates, हमारी धरती बहुत सारे अलग-अलग plates से divided है, जो कि हमें बाहर से दिखाई न सतह हैं, जब भी यह plates हिलती हैं या फिर आपस में टकराती हैं, तो उपर की जमीन भी हिलती है, और जब उपर की जमीन हिलती है, तब भूकम आता है, यह orange color की lines, यानि कि इन plates की boundary, जिन जिन देशों की सतह से होकर गुजरती है, वहाँ पे भूकम के chances बहुत ही ज्यादा है, यह है हमारा प्यारा भारत और उसी तरीके की एक tectonic plate हमारे देश के उपर ही सतह से होकर गुजरती है, इसी लिए आसाम और सिक्किम के area में तो भूकम के जटके साल में एक दो बार तो हमेशा आते ही आते हैं, जब भूकम आता है तो हमें क्या करना चाहिए, हम अपने आप निकल के एक दम खुले मैदान में चले जाना चाहिए, लेकिन किसी कारण वर्ष अगर हम बिल्डिंग से बाहर नहीं निकल पाते हैं, बिल्डिंग के अंदर ही रह जाते हैं, तो हमें खिर्कियों, काच की दिवारों, दर्वाजों, दिवारों, बड़े-बड़े फरनीच के नीचे ही शेल्टर लेना चाहिए, क्योंकि अगर घर की छट भी तूटके गिरती है, तो वी वो बेट के उपर गिरेगी, हमारे सर के उपर नहीं गिरेगी, we should take shelter under a strong table and hold the legs of the table tightly, until the shaking of the ground stops, ऐसी आपदा के समय में, जब लोग अपना घर बार खो बैटते हैं, अपने सामा वोड बी नीड़ेड और फॉर वोट, राइट इन यूर नोटबुक एज शोन हीर, तो सबसे पहले, डॉग्स हमारी मदद कैसे कर सकते हैं, दे के समेल आउट वेर पीपल आ लाइं ट्रैप्ट, जैसी कि आपने अपने फॉर्स चैप्टर में पढ़ा है, डॉग हैसे और इसके बाद, अपने बी लिटरी वाले भी हमारी मदद करते हैं, लोगों को रिस्क्यू करने में, उसके बाद डॉक्टर्स मदद करते हैं, जिन लोगों को चोट लगी है, दोस हो आर इंजियोर्ड उनकी ट्रीटमंट करने के लिए उन्हें दवाई देने के लिए, अर्किटेक्ट्स और इंजिनियर्स मदद करते हैं, अर्थक्वेक प्रूफ हाउजस डिजाइन करने के लिए, बहुत सारे गवर्मेंट और गवर्मेंट और गवर्मेंट ओर्गनाइजेशन्स, सरकार की तरफ से लोग आते हैं, लोगों को खाना, पानी, कपड़ा, दवा हम सब के साथ इसी लिए तो रहते हैं, ताकि जरुवत के समय पे, आफत के समय पे हम एक दूसरे की मदद कर सके हैं, इमेजन, लिविग इन अ प्लेस वेर देर वोड़ बी नो हाउज और पीपल अर पीपल आराउंड, हाउट वोड बी लाइक, एक दम अकेले हों, तो ऐसी कंडिशन में आपको कैसा लगेगा? It would be definitely very scary, बहुत ही डरावनी situation होगी, हम किसी के भी साथ बात नहीं कर पाएंगे, खेल नहीं पाएंगे, हमारे special त्योहार्स और special days हम किसी के साथ नहीं मना पाएंगे, ऐसी हालत में रहना बहुत ही डरावना और boring भी होता है, People face a lot of difficulties when they lose their people from their family, जब लोग अपने घर के सदस्यों को लुखो देते हैं, अपना घर खो देते हैं, घर का सामान खो देते हैं, तो उनके लिए कितना ही दुखत condition होता होगा? In the newspaper of last one month, look for news related to such disasters. आप भी अपने newspaper में पिछले एक महिने में disaster से भरे हुए खबरों के बारे में पता कीजिए और उनकी cutting करके अपने notebook में एक report बनाईए. Earthquake के अलावा कुछ और natural disasters भी होते हैं, जिससे हमारी देश के बहुत सारी जगा प्रभावित होती है. If there is no rain, crops can fail and there can be a drought. जब बहुत सालों तक किसी एक जगा पे बारिश ना हुई हो, सब जगा सूख गया हो, तो ऐसी condition में drought पड़ता है. drought मतलब सूखा, जैसे के आप इस picture में देख रहे हैं, पूरी जमीन एक दम सूख गई है, एक दम सूखा पड़ गया है. But in such case also, food for people can be brought from other places so that there is no famine. ऐसी condition में वहां में रहने वाले लोगों के लिए खाना पानी किसी दूसरी जगा से मंगवाया जाता है, ताकि लोगों को भूक मरी ना हो, यानि कि लोग भूक से ना मरे. Famine का मतलब अकाल होता है, जब किसी भी एक जगा पर बहुत समय तक खाने की कमी हो गई हो और लोग खाने की कमी से मरने लगते हो, ऐसी condition को अकाल कहां जाता है, in English it is said famine. तो इसी के साथ हमने खतम किया अपना एक चैप्टर और जाना, प्राकृतिक आपदाय यानि के नैच्रल दिजास्टर के बारे में बहुत कुछ. वर्क बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, you can check it out, we will meet very soon with the explanation and workbook solution of our next chapter, till then thank you very much and God bless you all.